दोस्तों कैसे हैं आप सभी? सभी अच्छा कर रहे होंगे। मैं बताऊं, मैं भी बहुत अच्छा हूं। वीडियो अच्छा लगे तो CKD stock market news channel को सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही बेल आइकन बटन को प्रेस कर देना। चलिए शुरू करते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, आज मैं जिस Mutual Fund की आपके सामने बात कर रहा हूँ, आप इस पूरे वीडियो को देखने के बाद केवल वाह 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 ये तीन वर्ड ही बुलाने वाले हैं, क्योंकि इसका एनएवी देखिए, सबसे पहले तेईस रुपये का इसका एनएवी चल रहा है। CKD stock market news channel पर केवल आपको हर Mutual Fund के स्टॉक मार्केट में जितने भी Mutual Fund है इन डेप्थ एनालिसिस प्रोवाइड किए जाते हैं, ताकि आप, आप अपने लिए बेस्ट म्यूचुअल फंड्स को निकाल के लेके आ पाएँ। ठीक है, आज जिस Mutual Fund की मैं बात कर रहा हूँ उसको मैक्सिमम रिटर्न देखिए 15.60% के CAGR के हिसाब से इस Mutual Fund ने रिटर्न दिया है। पाँच सालों में बात करेंगे तो 21% के CAGR के हिसाब से रिटर्न डिलीवर करके दिया है इन्वेस्टर्स को। तीन साल में बात करेंगे तो सत्तावन परसेंट तीन साल में, वाह मेरे शेर वाह। एक साल में बात करेंगे तो 4.52% के हिसाब से इस Mutual Fund ने आपको रिटर्न डिलीवर करके दिया है। जब मैं मैक्सिमम बात कर रहा हूं तो 15.60% के CAGR के हिसाब से इस Mutual Fund ने रिटर्न दिया है। अब आप मैक्सिमम में देख लीजिए, ऑलमोस्ट ये पिछले 10 साल से ये Mutual Fund लगातार काम कर रहा है। इसी के साथ साथ आज मैं जिस फंड की बात कर रहा हूं तो वो एक थीम बेस्ड Investment रहेगा आपका इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर पे। Five out of five star rating value research ने प्रोवाइड करी है। वासव सहगल एंड अंकित पांडे जी, ये दो फंड मैनेजर रहे। फंड मैनेजर्स की वेरी हाई रिस्क रहता है क्योंकि mutual fund is subject to market risk and read all schemes related documents very carefully. आज मैं जिस Mutual Fund की बात कर रहा हूँ उसका नाम देखिए आप, quant infrastructure fund direct plan growth. 822 crore का असेट साइज है, 0.64% का एक्सपेंस रेशियो है, 1.33% के कैश होल्ड करके चलते हैं। Nifty infrastructure total return index को इन्होंने कॉपी किया है। एग्जिट लोड आपसे 0.50% का ले लेंगे अगर आप तीन महीने के अंदर एग्जिट होने की कोशिश करेंगे तो डेफिनेटली इतना तो ठीक है, चलता है। फ्रेंड्स, अब मैं अगर सेक्टर की बात करूं कि किन किन सेक्टर्स में आपका पैसा लगने का रहेगा इस Mutual Fund का, तो देखिए इस Mutual Fund ने सबसे ज़्यादा जो पैसा लगाया हुआ है फाइनेंशियल सेक्टर के अंदर लगाया हुआ है 20%। कंस्ट्रक्शन के बाद दूसरा नंबर इन्होंने दिया है और एनर्जी को भी इन्होंने बहुत ज़्यादा प्रायोरिटी दी है। उसके बाद इन्होंने metals and mining, material, automobile, services, communication, technology और इंश्योरेंस, ये कुछ बेहतरीन सेक्टर रहेंगे जहां पर आपका पैसा डिप्लॉय रहेगा। अब इन सेक्टर्स के अंदर इन्होंने shares कौन कौन से चुने हुए हैं तो देखिए सबसे ज़्यादा एल एन टी। किसी भी अच्छे फंड में फंड मैनेजर की क्वालिटी ही एल एन टी होना चाहिए, क्योंकि अगर आप 16-17% हर साल रिटर्न चाहते हैं तो डेफिनेटली हर साल एल एन टी अपने इन्वेस्टर्स को इतना रिटर्न अकेले दे देता है। Reliance Industries, UltraTech Cement, State Bank of India, IRB Infrastructure, National Thermal Power Corporation, HDFC Bank, Bosch Limited, Tata Communication, Punjab National Bank, LTI Mindtree, Aegis Logistics, Union Bank of India, VRL Logistics, NCC Limited, Hindustan Copper, Life Insurance Corporation, Escorts Kubota, Vedanta limited, Himachal futuristic, Bharat petroleum, GAIL India, others, Hindalco industries, Bharat Bijlee and Macrotech developers, Usha Martin, Tata Motors, Grindwell Norton, IDFC limited, Jindal steel, Tata steel, quant gilt fund, direct growth. ये कुछ shares रहेंगे जहाँ पर आपका पैसा रहेगा। इसी के साथ साथ कुछ मैं अगर इंफ्रास्ट्रक्चर के सेक्टर में ही कुछ ऑल्टरनेट प्रोवाइड करूँ तो देखिए सबसे ज़्यादा जो भी इसी के साथ साथ कुछ अच्छे mutualfund हैं, ICICI Prudential infrastructure direct plan growth, इस पर मैं वीडियो कल लेकर के आऊँगा। Kotak infrastructure and economic reform fund direct growth, ये सारे नाम अलग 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 है, पर ये जो थीम है ये इंफ्रास्ट्रक्चर ही है। Bandhan infrastructure fund direct plan growth, इसका वीडियो ऑलरेडी पड़ा हुआ है, आप प्लेलिस्ट पे जाके विजिट कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर मैं कुछ अब असेट मैनेजमेंट कंपनी के बारे में बात हो जाए, क्योंकि जो भी नए हैं उनको क्वांट के बारे में पता होना चाहिए, तो आपको पता होना चाहिए कि 18,722 करोड़ का असेट अंडर मैनेजमेंट है quantmutualfund का। ये लोग 50 स्कीम को मैनेज करते हैं। तो एक छोटा सा फंड हाउस है, पर जो इनकी स्ट्रेटेजी है, जो इनके फंड मैनेजर्स की स्ट्रेटेजी है, जो इस असेट मैनेजमेंट कंपनी की जो स्ट्रेटेजी है, उसके तहत ये mutualfund ज़्यादा से ज़्यादा रिटर्न इन्वेस्टर्स को दे पा रहा है। पर मेरे मित्रों, मैं आपसे एक चीज़ कहूँगा कि किसी भी mutualfund में इन्वेस्ट करने से पहले आप एक चीज़ हमेशा याद रखना, जो mutualfund जितना ज़्यादा रिटर्न देगा वो mutualfund उतना ही ज़्यादा रिस्क ले रहा है। तो आप हमेशा रिस्क को ज़रूर एनालिसिस एनालाइज अच्छे से करके ही किसी भी mutualfund में पैसा डालें। आपका पैसा है मेरे मित्रों, सोच समझ के इन्वेस्ट करें। इसी के साथ कहना चाहूँगा, चैनल को आप शेयर कर सकते हैं, साथ ही साथ आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। एक मैं सब्सक्राइबर का डाउट भी लेना चाहूँगा, चलिए चलते हैं। एक कमेंट आया हुआ है, कमेंट में अपने एनालिसिस से करके बता रहा हूँ, अपने एक्सपीरियंस से, लेकिन आप इस चीज़ को, इस चीज़ को केवल एजुकेशन पर्पज़ से लेना, ये कोई रिकमेंडेशन नहीं रहेगा, मैं बिल्कुल क्लियर कर देता हूँ। और डिस्क्लेमर भी पड़ा हुआ है चैनल पे, आप देख सकते हैं। Sir, quant small cap fund, PGIM India mid cap opportunity direct and Tata digital pay SIP, what do you say? देखिए, अगर मैं क्वांट स्मॉल कैप फंड की बात करूं तो जैसे मैंने अभी जो वीडियो पे लाया हुआ है, क्वांट के जितने भी mutualfund हैं ये तीन सालों से भयंकर ऑलमोस्ट 50% का रिटर्न इन्होंने तीन साल डिलीवर करके भयंकर रिटर्न दे दिया है इन्वेस्टर्स को। कोई भी तोड़ क्वांट का नहीं निकाल पाया है, अदर mutual फंड्स इतना रिटर्न इन्वेस्टर्स को डिलीवर करके नहीं दे पाए हैं। पर एक mutualfund में इंडस्ट्री में किसी भी, जब भी आप शेयर मार्केट की बात करेंगे, चाहे वो mutualfund हो, चाहे वो डेट फंड हो, चाहे वो हाइब्रिड कोई भी फंड हो, ठीक है, चाहे वो डायरेक्टली stocks ही क्यों ना हो, केवल जो भी स्टॉक या mutualfund जब भी आपको जितना ज़्यादा रिटर्न देगा उसी के साथ साथ उतना ही ज़्यादा वो रिस्क भी सामने खड़ा हो जाता है। तो क्वांट स्मॉल कैप फंड अच्छा फंड हाउस है, इन्वेस्टर्स ने जो इसके फंड मैनेजर्स हैं इन्होंने थोड़ी सी स्ट्रेटेजी चेंज करी है जिसकी वजह से ये रिटर्न अच्छा दे पा रहे हैं। पर मेरे मित्रों, आपको एक चीज़ पता होनी चाहिए कि रिस्क आपका है उतना ही, जैसे अगर तीन साल में पचास परसेंट क्वांट स्मॉल कैप ने भी डिलीवर करके दे दिया है, तो तीन साल में पचास परसेंट ये मान के चलना, अगर नीचे भी आ जाए ना तो आपको डर ना लगे, बस उसके बीच में एक रास्ता निकाल के आप Investment कर सकते हैं। फिलहाल क्वांट स्मॉल कैप फंड अच्छा है। नेक्स्ट है PGIM India mid cap opportunity fund. अगर मैं मिड कैप की बात करूं तो भारत देश के अंदर 2023 या 22 की अगर बात करेंगे तो दो ही mutual fund mid cap category में सबसे बेस्ट है। एक है पीजीआईएम इंडिया का मिड कैप और दूसरा है मोतीलाल ओसवाल का मिड कैप। तो पीजीआईएम इंडिया भी अच्छा फंड हाउस है। टाटा डिजिटल, अगर मैं टाटा डिजिटल की बात करूंगा तो ये एक थीम बेस्ड Investment है जिसमें आईटी के shares में आपका पैसा रहता है। फिलहाल अगर मैं लास्ट के दो सालों से बात करूं, इक्कीस बाईस, दो हज़ार इक्कीस, दो हज़ार बाईस में अगर मैं बात करूं तो टाटा डिजिटल एक ऐसा फंड हाउस है जिसने इन्वेस्टर्स को रिटर्न ही नहीं दिया। अगर किसी ने टाटा डिजिटल के अंदर 2021-22 के अंदर पैसा लगाया होगा तो आज उसका Mutual Fund ऑलमोस्ट 20% से भी नीचे डाउन है, ठीक है, 20% ऑलमोस्ट नीचे है। फिलहाल ऐसे समय में ऐसे म्यूचुअल फंड्स को पकड़ना जिनका थीम बेस्ड Investment बिल्कुल डाउन है, क्योंकि 2022 के अंदर आईटी सेक्टर के अंदर रिटर्न ही नहीं आया। आप चाहे इन्फोसिस को ले लो, चाहे टीसीएस के लो ले लो, एलटीआई माइंडट्री को ले लो, किसी भी आईटी सेक्टर को देखोगे आप वो नीचे ही है, ठीक है। तो इसके हिसाब से अच्छी चीज़ है कि इस समय किसी भी डिजिटल फंड में Investment करना, क्योंकि लॉन्ग टर्म के होराइजन के हिसाब से देखेंगे तो आईटी का ही ट्रेंड है। तो तीनों Mutual Fund बेस्ट हैं। क्वांट में रिस्क ज़्यादा है, ये आपको पता होना चाहिए। पीजीआई में इंडिया मिड कैप अच्छा फंड हाउस है। टाटा डिजिटल चूंकि दो साल से कोई रिटर्न आया नहीं है तो डेफिनेटली आपको सस्ती एनएवी मिल जाएगी। आने वाले समय में आईटी सेक्टर जैसे ही बूम करेगा तो डेफिनेटली आप उससे अच्छा रिटर्न निकाल सकते हैं। मेरे मित्रों, वीडियो को मैं यहीं से विराम करूंगा। कल फिर मिलेंगे सेम टाइम सेम चैनल। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।